अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे मुंबई का बहुत ही Famous street food vada pav. ये खाने में तो बहुत ही टेस्टी होता ही है और इसे बनाना भी इतना मुश्किल नहीं है। तो चलिए इस बेहतरीन सी रेसिपी को बनाना अब हम शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए एक कढ़ाई, उसमें डालेंगे वन टेबल स्पून के जितना ऑयल। ऑयल को थोड़ा गर्म होने देंगे। उसके बाद हाफ टी स्पून सरसों का दाना डालेंगे। उसके बाद डालेंगे चार क्लव्स चॉप्ड लहसुन। थोड़ा इसे तड़कने देंगे। थोड़ा तड़काने के बाद हम इसमें डालेंगे तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च और बारह करी पत्ते। इसे हम थोड़ा सौटे कर लेंगे थर्टी सेकेंड्स के जैसा। थोड़ा सा टर्मरिक ऐड कर देंगे और इसे भी थोड़ा चला लेंगे। यहाँ मैंने दो आलू मीडियम साइज़ के आलू को बॉईल करके मैश कर लिया है, उसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे और दो तीन मिनट तक हम इसे पका लेंगे फ्लेम लो करके। इस तरह से हमें पहले इसे मिक्स कर लेना है और फिर दो तीन मिनट हमें इसे भून लेना है। दो तीन मिनट भूनने के बाद हम इसमें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देंगे, हाफ टी स्पून जैसा डाल दें आप। धनिया के पत्ते उसे थोड़ा मिक्स कर देंगे और लास्ट में हम इसमें डालेंगे नमक। नमक लास्ट में डालेंगे क्योंकि पहले डालने से ही आलू चिपचिपा हो जाता है। बस नमक डाल के मिक्स करें और फ्लेम को बंद कर दें। उसे, उसके बाद हम इसे थोड़ा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और तब तक हम लहसुन की चटनी बना लेंगे। लहसुन की चटनी बनाने के लिए हम एक पैन में आधा टेबल स्पून जैसा तेल गरम करेंगे। बारह से पंद्रह लहसुन ले लेंगे, उसे थोड़ा हल्का सा रोस्ट कर लें, ज़्यादा नहीं पकाना हमें इसे। जब ये थोड़ा सा हो जाए, थोड़ा सा सौटे करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे डेढ़ चम्मच सेसमी सीड और दो टेबलस्पून सींगदाना। मैंने इसे रोस्ट करके छिलका निकाल दिया है इसका। उसके बाद थोड़ा सौटे कर लेंगे दस सेकंड जैसा। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक कप जैसा ग्रेटेड नारियल।
हम इसे अब दो तीन मिनट तक सेक लेंगे। फ्लेम को लो रखेंगे और लो फ्लेम में इसे सेक लेंगे। हमें इसे तब तक सेकना है जब तक इसमें से अच्छी सी नारियल की खुशबू ना आने लगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून चिली पाउडर भर के। आप चाहे तो और भी ज़्यादा ले सकते हैं क्योंकि ये चटनी थोड़ी तीखी बनती है, तभी मज़ा आता है इसका।
उसके बाद हम थोड़ा एक मिनट मिर्ची पाउडर डाल के भी भून लेंगे ताकि मिर्ची पाउडर का भी कच्चापन चला जाए। देखिए, उसके बाद हम डाल देंगे सॉल्ट लास्ट में। सॉल्ट डालने के बाद हम इसे थोड़ा मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके उसके बाद हम फ्लेम बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। इस ठंडा होने के बाद हम इसे पीस लेंगे। देखिए, ठंडा करके मैंने इसका पाउडर बना लिया है। पानी बिल्कुल ऐड ना करें पीसते वक्त, ये पाउडर फॉर्म में बनता है चटनी। उसके बाद हम, हमारा ये आलू का मिक्सचर ठंडा हो गया है। अब हम इसके छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे। जैसे हम लड्डू बनाते हैं वैसे ही हमें इसका छोटा छोटा ऐसा बॉल्स बना लेना है। देखिए, इस तरह से हम सारे आलू के मिक्सचर को, मिक्सचर का बॉल्स बना देंगे। चलिए अब हम फटाफट बैटर बना लेते हैं। बैटर बनाने के लिए हमें चाहिए होगा हाफ कप बेसन,
थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर डाल देंगे और दो चुटकी बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर डाल दें आप। नमक ले लें स्वाद के अनुसार और इसे हम थोड़ा सूखे में ही थोड़ा मिक्स कर लेंगे इस तरह। इस तरह से मिक्स करके थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करें और इसका बैटर बना लें। बैटर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट होनी चाहिए, ज़्यादा पतली भी नहीं और ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं। देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करें और इस तरह से इसका स्मूथ बैटर बना लें। देखिए यहाँ में हमारा बैटर रेडी हो गया है। देखिए कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, ये परफेक्ट है। तो चलिए हमारा बेस ये तैयार है। अब हम जल्दी से आलू के वड़े बना लेते हैं। मैंने पहले से ही तेल रख दिया है गर्म होने के लिए। यहाँ पे तेल के अच्छे से गर्म होना बहुत ज़रूरी है। अब हम इसमें डालेंगे एक जो हमने बॉल बनाया था उसे डालकर देखिए इस तरह से हमें इसमें डिप करना है। हम सारे बॉल्स को एक एक करके डाल देंगे और हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। जब एक साइड सेक जाए तो आप पलट दें इस तरह से चम्मच की मदद से। अब हम इसे निकाल लेंगे। हमारा आलू का वड़ा बनकर बिल्कुल रेडी है। बेहतरीन लग रहा है दिखने में, बहुत ही टेस्टी लग रहा है। अब हम इसे ट्रे में टिश्यू पेपर लगाकर डाल देंगे। एक बैच मैंने पहले ही फ्राई करके रखा है, देख सकते हैं आप। अगर आपको Vada pav नहीं बनाना तो आप कभी इसे स्नैक में ऐसे ही बनाकर खा सकते हैं, बहुत ही मज़े का लगता है खाने में ये। यहाँ अब सब कुछ रेडी है। अब हम Vada pav को सेट कर लेंगे। पहले हम बीच से इस तरह से काटेंगे। बीचों बीच काटने के बाद देखिए इस तरह से बीचों बीच काटना है। उसके बाद हम इसमें लगाएंगे ग्रीन चटनी। अगर आपको ग्रीन चटनी की रेसिपी चाहिए तो आपको वीडियो के एंड में मिल जाएगा। इस तरह से अच्छे से ग्रीन चटनी लगा ले एक तरफ, और दूसरी तरफ हम लगाएंगे लहसुन की चटनी जो हमने बनाकर रखा है। ये हम अच्छे से लगा लेंगे इसे भी।
उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक आलू का वड़ा और धीरे से इसे पलट देंगे और हल्के हाथों से इसे दबा देंगे इस तरह से। हमारा Vada pav बनकर बिल्कुल रेडी है। खाने में बहुत ही गज़ब का लगता है ये, इसे ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही मज़े का बनता है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं आपको कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।